दोस्तों, बात है 1934 का। एक साइकोलॉजिस्ट Max Wertheimer ने पत्र लिखे। किसको? अल्बर्ट आइंस्टीन को। अब ये पत्र अल्बर्ट आइंस्टीन के पास पहुंचा। मैं आपको बता दूं, इस पत्र में एक इंटरेस्टिंग पजल मेंशन था। ये साइकोलॉजिस्ट पजल पूछने के लिए ही अल्बर्ट आइंस्टीन को लेटर लिखे थे। अब आपको यह भी पता होना चाहिए कि सन 1921 ईस्वी में अल्बर्ट आइंस्टीन को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था, जो कि साइंस के फील्ड में इन्होंने बहुत बड़ा रेवोल्यूशन लाया, चाहे वह फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो या स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी हो या फिर E is equal to M C square ये सूत्र हो या फिर ब्रोमियन मोशन हो, सभी फील्ड में लगभग इन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया और बहुत बड़े साइंटिस्ट भी माने जाते हैं। अब इनके सामने छोटा मोटा पजल पहुंचा है भाई, आप कहेंगे इनको बनाने में क्या है, ये तो तुरंत बना देंगे। और यहाँ पर ये जो लेटर है पहुंचा है 1934 को। अब इनको नोबेल प्राइज 1921 ईस्वी को ही मिला था। अब समस्या, अब ये पजल तो बनाना ही होगा भाई, ये ट्रिकी पजल है। लगता है ऐसा कि भाई ये पजल जो है बन जाएगा, लेकिन वाकई में इतना कॉम्प्लिकेटेड है और ऐसा है घुमावदार कि नहीं बन पाता है। अब क्या है वो पजल, थोड़ा सा समझिए। अब अल्बर्ट आइंस्टीन बना पाते हैं नहीं बना पाते हैं, उसको भी आप इस वीडियो के अंत तक समझ जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अब इस लेटर में क्या पजल था इसको यहां पर आप समझिए। देखिए यहां पर एक हिल है, एक पहाड़ है और यहां पर साइड में एक कार खड़ी है। अब ये जो कार है इस हिल पर चढ़ती है और ऐसे जाकर के उतरती है। तो सबसे पहले मैं इसका जो पैरामीटर है वो बताता हूं। यहां से ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं, यहां से लेकर ये जो मिड पॉइंट है यानी कि पीक पॉइंट, सबसे ऊंची पॉइंट, ये यहां से लेकर के यहां तक का जो डिस्टेंस है वो है वन मील। कितना है? वन मील। चलिए यहां पर इस तरह से हम दर्शा देते हैं, ठीक है, ऐसे करके ऐसे यहां लिख देते हैं one mile. One mile is equal to होता है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर, यानी डेढ़ किलोमीटर से ज्यादा। मतलब यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस यहां शॉर्ट में दर्शाया गया है, लेकिन आपको ये ऊपर वाला नहीं समझना है, सीधा सीधी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए टेढ़ा मेढ़ा भी है, मतलब कुल मिलाकर के यहाँ से लेकर के कार जो है वन माइल जो है डिस्टेंस ट्रेवल करती है। क्लियर? और यहां से यहां तक उतरने का भी जो यहां पर डिस्टेंस है वो भी है वन मील। कितना है? वन मील, या फिर इंग्लिश में हम लोग वन माइल भी कहते हैं। क्लियर? यहां से यहां तक भी वन मील और यहां से यहां तक भी वन मील। अब बात यहां पर ये समझिएगा थोड़ा गौर से, नहीं समझिएगा तो फिर मजा नहीं आएगा, एकदम मजा आने वाला चीज है भाई, ठीक है। अब जो कार है यहां से जब चलना प्रारंभ करती है और यहां पर पहुंचती है तो उसका जो एवरेज स्पीड होता है, एवरेज स्पीड यानी औसत चाल, वो होता है 15 मील पर आवर। एम का मतलब मील, मतलब कि 15 मील चलती है पर आवर, यानी कि प्रत्येक घंटा में। कौन? ये कार यहां से यहां तक जाने में, यानी कि चढ़ने में। अब उतरने में जो है वो कितना डिस्टेंस कवर करेगी? 1 मील ही कवर करेगी। तो आपसे ये सवाल पूछा गया है, उस लेटर में ये सवाल था कि इस कार को यहां से यहां तक आने में कितना टाइम लगेगा ताकि एवरेज स्पीड जो है यहां से यहां तक जाने में 30 एमपीएच हो जाए। कितना हो जाए? 30 एमपीएच हो जाए। भाई कई लोगों को समझ में नहीं आया होगा, फिर से समझ लीजिए। ये जो कार है जब यहां से यहां पिक पॉइंट तक पहुंचती है तो उसका चाल क्या होता है? औसत चाल 15 माइल पर आवर। यहां पर लिख देते हैं औसत चाल, ये औसत चाल है भाई, ठीक है, इतना है यहां से यहां तक पहुंचने में। तो आपसे सवाल पूछा गया होगा, पूछा गया है कि ये कार यहां से, जब ये कार जो है यहां तक जब पहुंच जाएगी तो फिर यहां से यहां तक पहुंचने में कितना समय लगेगा ताकि एवरेज स्पीड, ये वाला जो स्पीड है वो 30 माइल पर आवर हो जाए। बस यही सवाल है भाई, कितना टाइम लगेगा, टाइम पूछा गया है। तो देखिए किस तरह से सॉल्व होगा ये पजल, किस तरह से आइंस्टीन ने प्रयास किया सॉल्व करने का और कहां पर जाकर फंसे, इसको भी समझ लीजिए। आपको पता होगा कि चाल बराबर क्या होता है, यहां पर लिख देते हैं फॉर्मूला, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। क्या होता है? दूरी बटा समय, है कि नहीं? या फिर इसको शॉर्ट में बोलेंगे चाल यानी स्पीड, ऐसे बराबर में होता है डिस्टेंस यानी डी डिवाइडेड बाय टाइम। ये वाला फॉर्मूला आप याद कर सकते हैं शॉर्ट में। चलिए अब इसी के आधार पर यहां पर हम चीजों को सॉल्व करते हैं। देखिए यहां पर यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस कितना है? 1 मील, और यहां पर चाल दिया गया है कितना? 15 एमपीएच। मतलब कि आपको डिस्टेंस भी पता है, डिस्टेंस भी पता है और साथ में ये वाला चाल भी पता है। तो टाइम पता चल जाएगा आपको कि ये कार यहां से यहां तक जाने में कितना ले रही है। तो चलिए इसी चीज को निकालते हैं। हम जानते हैं एस इज इक्वल टू क्या चीज होता है? D by T. S का मान हमें पता है, औसत चाल जिसको कहेंगे, ठीक है, चाल के जगह पर ही एस है। तो बताइए औसत चाल कितना है? 15 एमपीएच। तो यहां पर 15 लिखते हैं, बराबर में डिस्टेंस कितना है यहां से यहां तक? 1 है, तो यहां पर 1 हो जाएगा। डिवाइडेड बाय क्या होगा? डिवाइडेड बाय हो जाएगा भाई, यहां पर टी है तो टी, यहां तो टी तो ही निकालना है, सिंपल सी बात है, है कि नहीं? अब ये जो टी है इधर आ जाएगा और ये 15 इधर आ जाएगा, तो टी बराबर में हो जाएगा 1 बाय फिफ्टीन आवर।
देखिए ये जो पंद्रह कैसे आया इधर और टी इधर कैसे चला गया, ये सब कैलकुलेशन का चीज है भाई। जैसे यहाँ मान के चलिए यहाँ एक रहता, अब इसको गुना कीजिए पंद्रह को टी से तो पंद्रह टी हो जाएगा, एक को गुना एक से कीजिए तो एक होगा, यानी पंद्रह टी बराबर एक, इसीलिए टी बराबर में क्या हो जाएगा एक बटा पंद्रह। ये सब सिंपल चीजें हैं, ये सब बताने का चीज नहीं है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर जो समय है, हाँ आप ये कह सकते हैं कि आवर में कैसे आया, घंटा में कैसे आया, क्योंकि भाई यहाँ पर चाल जो है ना वो घंटा में दिया गया था, है कि नहीं, इसीलिए जो टाइम है वो घंटा में ही आपको आएगा इस फॉर्मूला के द्वारा। इसको आप चाहेंगे तो मिनट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे वन बाय फिफ्टीन आवर है तो बताइए एक घंटा में कितना मिनट होता है, साठ मिनट होता है। अगर इस चीज को हम साठ से गुना कर देंगे तो वो चीज मिनट में चेंज हो जाएगा, यानी वन बाय फिफ्टीन इंटू में हो जाएगा सिक्सटी, और ये चीज जो है आ जाएगा किसमें, मिनट में। अब काटिए पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, तो बताइए यहाँ पर कितना है, चार एकम चार, यानी चार मिनट आया। कितना आया, चार मिनट। क्लियर? मतलब ये जो कार है यहां से यहां तक जाने में, इस पीक पॉइंट तक पहुंचने में कितना ले रही है, चार मिनट ले रही है। किस स्पीड से जा रही है, औसत चाल कितना है, पंद्रह एम पी एच। अब हमसे जो सवाल पूछा गया कि भाई यहां से यहां तक आने में समय कितना लेगी, यदि औसत चाल पूरा पूरी यहां से लेकर के यहां तक जो है थर्टी एम पी एच हो जाए, मतलब कि दो मील डिस्टेंस कवर हो जाए कितना में, इतना में थर्टी एम पी एच में, यानी औसत चाल बन जाए। तो औसत चाल दिया गया, चलिए यही फार्मूला फिर लगाते हैं। एस बराबर में क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब बताइए यहाँ पर डिस्टेंस दिया गया है, औसत चाल कितना बनाना है, थर्टी एम पी एच, तो एस के जगह पर थर्टी लिख देंगे और डिस्टेंस कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। टू क्यों होगा, क्योंकि यहां से लेकर के यहां तक का बात की जा रही है, ठीक है, यहां से लेकर के यहां तक का औसत चाल का बात किया जा रहा है, एक चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो डिस्टेंस इक्वल टू हो जाएगा टू डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा। अब यहाँ पर ये ऊपर में है, ये ऊपर में काट सकते हैं, दो एकम दो, अब पंद्रह दूनी तीस, ये टी इधर आ जाएगा तो पंद्रह टी हो जाएगा बराबर में वन, यानी टी बराबर में कुल मिलाकर के आ गया एक बटा पंद्रह। एक बटा पंद्रह का मतलब क्या चीज होता है, एक, एक बटा जो पंद्रह है ये आवर में है, यानी कि घंटा में है। जब घंटा को आप मिनट में चेंज कीजिएगा तो एक बटा पंद्रह घंटा साठ से गुना कीजिएगा तो कुल मिलाकर चार मिनट ही आएगा। कितना आएगा, चार मिनट ही आएगा भाई, चार मिनट ही आएगा। इसको आप टी डैश भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये जो टाइम है वो यहां से यहां तक का आ रहा है, यहां से लेकर के यहां तक कार जो ट्रैवल कर रही है यहां से लेकर के यहां तक कितना समय खर्च कर रही है उसका यहां पर टाइम आ रहा है। और हम पहले निकाल चुके हैं कि भाई जो ये कार है यहां से यहां तक ट्रैवल करेगी तो चार मिनट का समय लेगी। अब बताइए यहां से यहां तक जाने में चार मिनट, फिर यहां पर जो हम निकाले हैं इस आधार पर, यानी दो मील डिस्टेंस साथ में एवरेज स्पीड इतना हो जाए तो जो टाइम आ रहा है टी डैश आ रहा है वो आ रहा है चार मिनट। मतलब कि यहां से यहां तक जाने में भी चार मिनट। अरे भाई ये कैसे हो सकता है, कार यहां से लेकर के यहां तक चार मिनट में पहुंच रही है, फिर चार ही मिनट में ये पूरा कवर हो जा रहा है। मतलब कुल मिलाकर के बात ये हुआ कि यहां से यहां तक कार को पहुंचने में समय लग ही नहीं रहा है, t is equal to zero हो जा रहा है, t is equal to zero हो जा रहा है। जीरो क्यों हो रहा है भाई? इसलिए हो रहा है क्योंकि ये जो छह मिनट, ये जो चार मिनट आया है वो यहां से लेकर के यहां तक ट्रेवल करने में आया है समय कार के द्वारा, है कि नहीं? क्योंकि ये जो थर्टी एमपीएच जो था ना, ये एवरेज स्पीड, वो यहां से लेकर के यहां तक के लिए दिया गया था। क्लियर? अब समस्या मतलब कि यहां से जब कार चलेगी तो समय भी नहीं लगेगा और यहां पहुंच जाएगा, ये कैसे संभव हो सकता है? It is not possible. आप कहेंगे कि नहीं इन्फिनाइट स्पीड से चलेगा कार, यहां से यहां तक जाने में चार मिनट लिया, यहां तो, तो ठीक है भाई, और यहां से इन्फिनाइट समय मतलब कि स्पीड से चलेगी कार तो फिर पहुंच जाएगी टी इक्वल टू जीरो में। लेकिन भाई ये भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि कोई भी चीज लाइट की स्पीड से ज्यादा स्पीड से नहीं चल सकती है। जो लाइट का स्पीड होता है three into ten to the power eight, three into ten to the power eight metre per second, इस स्पीड से ज्यादा स्पीड से कोई भी चीज नहीं ट्रेवल कर सकती है। तो ये कार इन्फिनाइट स्पीड से कैसे ट्रेवल करेगी? समस्या है। यहां टाइम जीरो क्यों आ रहा है? कुल मिलाकर के ये पॉसिबल ही नहीं है। ये एवरेज स्पीड जो यहां पर कंडीशन में दिया गया है कि ये दो मील जो डिस्टेंस से कवर हो जाए, ये पॉसिबल नहीं है भाई। यहां से यहां तक भी जो समय है वो जीरो हो जाता है, क्योंकि यहां से यहां तक को कार को पहुंचने में ही चार मिनट का समय लग जा रहा, जा रहा है। तो आइंस्टीन भी इसको सॉल्व करने में असफल हो गए और फिर पत्र में लिख दिया कि इट इज नॉट पॉसिबल, समय बचता ही नहीं है कार को इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पहुंचने के लिए, समय बचता ही नहीं है। अब सोचिए इस तरह से करके फिर वो लेटर को रिटर्न किए इस साइकोलॉजिस्ट के पास। अब यहां पर सोचने की बात है कि भाई अल्बर्ट आइंस्टीन इतने बड़े साइंटिस्ट, ऐसे ऐसे पजल भाई सॉल्व करने में क्या जाता है, सॉल्व कर देंगे, या फिर इसके अंदर में क्या त्रुटि है वो निकाल देंगे। लेकिन उन्होंने इस चीज को बताया कि समय जो है ना वो बचता ही नहीं है। जब ये कार यहां से यहां तक पहुंचती है तो इस एवरेज स्पीड से यहां तक पहुंच जाए, ये पॉसिबल ही नहीं है, टाइम बचता ही नहीं है, ठीक है। और ये जो एवरेज स्पीड जो बार बार बोल रहा हूं ये वाला, ये पूरा के लिए है, यहां से लेकर के यहां तक। और एवरेज स्पीड आपको पता होगा क्योंकि भाई कार जो है हमेशा रेगुलर स्पीड से नहीं चलेगी, नहीं उतरेगी। यहाँ चढ़ने में थोड़ा सा शुरू में तेज रहेगी, धीरे धीरे लो हो जाएगा, फिर यहाँ जब उतरेगी तो धीरे धीरे मतलब जोर होते जाएगा और नीचे बहुत स्पीड से चलेगी, है कि नहीं। तो यहाँ पर जो स्पीड है वो चेंज करते रहेगा, इसीलिए जो है हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं औसत चाल का केवल, है ये बात समझ आ रहा है। तो यहाँ पर समय नहीं बचता है भाई कार को ट्रेवल करने के लिए, D is equal to zero आ जाता है, समय क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। क्लियर, क्योंकि दोनों जगह चार चार मिनट आ रहे हैं। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में भी चार मिनट और यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में भी चार मिनट, तो कुल मिलाकर के यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में जीरो मिनट का समय ले रहा होगा, इसीलिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक पहुंचने में चार मिनट का समय आ रहा है यहाँ पर कैलकुलेशन के बाद, है कि नहीं। It is not possible to calculate. Clear. तो इस तरह का कहानी था। अब ये कहानी जो है हमें वो बुक याद नहीं आ रहा है, लेकिन स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा बुक का नाम, उसी बुक में ये स्टोरी मिलता है। तो चलिए दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे पजल को कि क्या था पजल। अगर आपको कुछ इसमें राय देना है तो comment बॉक्स में बता सकते हैं इसका आंसर क्या हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।